अश्कार मैं डॉक्टर नीता चोहान सहय काचार्य रास्मीती विज्यान राजकी महविद्याले केकड़ी आज हमें प्लेटो के बारे में पढ़ेंगे प्लेटो के सामने वाद पर विश्द चर्चा करने से पोर्वत हमारे लिए यह जानना बहुत जरूरी है कि प्लेटो के बारे में हम उनके जीवन परिजय को थोड़ा सा यहां पर समझ लें तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं प्लेटो पाश्यत्य राजमितिक चिंतकों में सबसे उपर अपना इस्थान रखते हैं अगर हम दूसरे शब्टों में कहें तो पाश्यत्य राजमितिक चिंतकों में पहला नाम ही प्लेटो का आता है यूनानी दाश्निक थे जोकी सुकरात के सिश्य थे और अरस्तु के गुरु होने का सौभा के प्राप्द हुआ था प्लेटो ने रिपब्लिक लॉज स्टेटमेंट जैसी प्रसित रचनाएं लिखी थी इसमें भी सबसे ज़्यादा प्रसिती रिपब्लिक को मिली थी प्लेटो ने अपने चितने भी ग्रंथ लिखे हैं उसमें समवाद शैली का प्रयोग किया है यानि की बारतालाप शैली तो इनके पूरी की पूरे जो ग्रंथ हैं वो इसी प्रकार से समवाद शैली में प्रयोगत हुए है प्लेटो ने नीगमनात्मक अध्यनपधिती का इस्तेमाल किया है जिसमें सामान्य घटना से विशीश तक्वों की और जाते हैं प्लेटो का समयवाद प्लेटो ने आधर्श रज्जी के लिए समयवाद शब्द का प्रयोग किया है उन्होंने ये माना कि आधर्श रज्जी के इस्ताफना के लिए समयवाद अत्यंत आवशक है अब समयवाद को वो संपत्ति के समयवाद और परिवार के समयवाद के रुप में देखते हैं प्लेटो ने सामेवाद में राजनितिक सत्ता तथा आर्थिक लोलुकता के सम्मिश्रण से जो उत्पन बुराईयां हैं उसके अंत की संभावना को प्रकट किया है वो ये मानते हैं कि लोग राजनिति में क्यों आते हैं केवल पैसा कमाने के लिए रिष्टाचार के लिए तो ऐसे में जब राजनितिक सत्ता आर्थिक लोलुकता के साथ मिल जाती है तो उससे राजनिति कलोशित हो जाती है ऐसे कलोशित वातावरंसी राजनीती को बचाने के लिए उन्होंने सम्मेवाद का प्रियोग किया है प्लेटो कहते हैं कि साशक के लिए परिवार वे संपत्ती निशिद होनी चाहिए जब साशक का अपना कोई परिवार नहीं होगा तो वह पूरे राष्ट के लिए सोचेगा इसी प्रकार जब संपत्ती निशिद होगी तो वह राज्जी के विकास कारियों में अपना सहज यूगदान दे सकेगा प्लेटो ने साम्मेवाद को दो प्रकारों में प्रतिबादित किया है एक संपत्ती का साम्मेवाद और दूसरा परिवार का साम्मेवाद तो यहां हम क्रमशह देखेंगे पहले हम पढ़ेंगे संपत्ती का साम्मेवाद इसके अंतरकर प्लेटो ने नीजी संपत्ती का निशेद किया है मुख्य रूप से प्लेटो का जो यह सम्मेवाद है वो कीवल साशक वर्ग के लिए है तो वह साशक वर्ग के लिए नीजी संपत्ती का निशेद करता है अर्धार्थ राजा अपनी कोई संपत्ती जो है वो नहीं अर्जित कर सकेगा उसे जितनी आविशकता है अपने खाने पीने पहनने के लिए उतनी संपत्ती वहराजिस से प्राप्त करेगा इसके अलावा अनाविश्यक रूप से धन अर्जन राजा के द्वारा नहीं किया जाएगा यहां तक की राजा जो है वो किसी राज महल में नहीं रहेगा बलकि राजी के द्वारा जो निर्मित बैरक होते हैं उनमें वह निवास करेगा किसी प्रकार की कोई चल अचल संपत्ती राजा के पास नहीं होगी उसे अगर है भी तो उस संपत्ती का त्याग करना होगा उसे मैं तो संपत्ती के प्रती आशक्ती रखनी होगी और नहीं परिवार के प्रती इन सब के प्रती मुहों का त्याग दरके उसे सन्यासी बनना होगा इसी प्रकार साम्यवाद के दूसरे रूप में प्लेटो परिवार के साम्यवाद की बात करता है यहां भी वह साशक वर्ग पर इसे लागू करता है किवल साशक वर्ग उच्छ वर्ग पर वह कहता है कि राजनितिक दोशों को दूर करने के लिए परिवार का सामेबात होना जाहिए यानि परिवार नाम की कोई संस्था राजा के लिए नहीं होनी चाहिए पूरी तरीके से परिवार संस्था को वह समाप्त करता है क्योंकि वह यह मानता है कि सारवजनिक हित प्रमुख होते हैं राजा का दाइत्व जो है वो व्यक्तिकत नहीं है बल्कि उसका दाइत्व संपूर्ण रच के का चिंतन करना है संपूर्ण राजी में निवास करने वाले लोगों की बारे में सोचना है तो ऐसे में अगर परिवार होगा तो वह किवल अपने परिवार की बारे में सोचेगा राजी पर ध्यान नहीं देगा इसलिए परिवार नाम की कोई संस्था राजा के लिए नहीं होनी चाहिए इसके अलावा वह परिवार के साम्यवाद के अंतरगत यह कहता है कि अगर परिवार का साम्यवाद किया जाता है तो एक स्रिष्ठ पूरुष का स्रिष्ठ इस्त्री के साथ समागम होगा जिससे की अच्छी संतान उत्पन होगी यानि अच्छी संतान उत्पत्ती के लिए जो कि आगे चलकर एक अच्छा दाशनिक राजा बन सके उसके लिए परिवार नहीं होना चाहिए बलकि परिवार का सामेवाद किया जाना चाहिए उन संतानों के पालन पोशन का ताइत्व प्लेटो रज के उपर डालता है यानि राजा को कुछ नहीं करना है एक स्रेष्ट पुरुष्ट और स्रेष्ट इस्त्री का समागम होगा उससे जो स्रेश्ट संतान उत्पन होगी उसका पारन पोशन रज्ज के द्वारा किया जाएगा प्लेटो ने जिस साम्मेवाद की रज्जना की है उसकी आलोचिकों के द्वारा आलोचना विवन्न बिंदुओं के आधार पर की जाती है नमबर इलक आलोचना की अंतरगत कहा गया है मानविय प्रकर्ति की मूल भूत प्रवर्थियों की आलोच अवियलना प्लेटो अपने साम्मेवाद में निजी संपत्ति का निशेद करता है जबकि निजी संपत्ति एक स्वाभविक प्रवर्थि है व्यक्ति जब जन्द लेता है उसी के साथ वह अपने माता पिता की संपत्ति में हिस्सेदार बन जाता है तो ऐसे में प्लेटो ने मनिश्य की प्रकर्ति की जो मूल भूत प्रवर्थि है उसी की अवियलना करती है दूसरी जो आलोशना की जाती है वह है जीवन के सामान्य अनुभों के विरुद प्लीटो कहता है कि परिवार का समयवाद होना चाहिए पत्मियों का समयवाद होना चाहिए संपत्ति का समयवाद होना चाहिए जबकि यह गलग है अगर जीवन को हम सामानी रूप से देखें तो एक स्रिष्ट इस्त्री और पुरुष्ट के समागम से स्रिष्ट संतान उत्पन हो जाए उसकी बाद की इस्त्री क्या होगी एक इस्त्री का कोई पत्नी नहीं एक पुरुष्ट जो है उसकी कोई पत्नी नहीं तो ऐसे में व्यविचार जाता उत्पन होगा बजाए की नदिक्ता की स्थापना हो सके इसलिए अगर सामान्य अरुभव की रूप में देखा जाए तो यह मुतांत गलत सिध्धांत कहा जा सकता है तीसरी जो आलोशना की गई है वह है व्यक्तिकत संपत्ती का अभाव प्रगती के मार्ग में बाधर अगर एक व्यक्तिकी जीवन में सदगुण विक्सित किये जाने है तो उसके लिए व्यक्तिके पास संपत्ती होनी चाहिए व्यक्ति विकास कब करेगा जब उसके पास संपत्ती होगी संपति होगी तो वह आगे अपने जीवन के उत्तरोटर उननती के मारग तगाश करेगा लेकिन जब संपति ही नहीं होगी तो वह अपने जीवन को एक नेराशी में भर लेगा और विकास के सारे मारग जो है वो अवरुथ हो जाएंगे चौधी आलोशना की गई है प्रतियोगिता का अभाव प्रतियोगिता का अभाव अगर हम देखें तो प्रेणना शक्ति समाप्त हो जाएगी जब संपत्य अरजन की भावना नहीं होगी तो वितनी आगे चलकर किसी प्रकार के विकास की बात नहीं सोचीगा वह समझीगा ठीक है अपने को तो जीवन निकालना है किसी प्रकार से भी जीवन निकाल सकते हैं और जब प्रतियोगिता नहीं होगी तो स्रेश्ट ता हमारी सामने नहीं आपाएगी अगर हमें अच्छे गुण विक्सित करने हैं तो हमें प्रतियोगिता जीवन में अवश्यमभावी रूप से स्विकार करने होगी अगली आलोशना की जाती है परोपकार और उदार्ता की समभावन नस्ट जब परिवार नाम की संस्था नहीं होगी शंपत्ती का निशेद होगा तो विक्ति ने तो परोपकार करेगा ने उसके अंदर उदार्ता की भावना होगी तो ऐसे में ये जो महत्वपुन विक्ति के गुन होते हैं एक विक्तित के विकास के लिए जो गुन है उन गुनों का अखाव हो जाएगा तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि प्लेटो ने जिस सामनेवाद की का सिध्धान प्रस्तूत किया है उसकी विभिन रूपों में आलोशना की जा सकती है धन्यवाद